असलाम लेकुम एन हाइक्सपर्ट्स क्याल चाले मैं हूँ शबीर रहमत और आप देख रहे हैं मुझे मेरे चैनल शबीर शायर पर फंस आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं और आपको जो मैं एक्जेंपल मैंने जो सेट किया है वह भी आपको बताऊंगा होप आपके लिए काफी इंफिर्मेटिव होगी अगर आप उसको समझेंगे तो मेरा खाल आपके लिए बहुत असान होगा ठीक है समझे ना कर दो करें से शुरू से हम पढ़ लेते हैं networking devices hub के बारे में what is networking device hub So guys, यहां पर आप सबसे चाटी सी request करेंगा अगर आपने चैनल को subscribe नहीं के तो channel को क्या करना है Subscribe करें Without waste, let's get started So what is networking hub A hub is a physical land networking device which is used to connect multiple devices in a network So जो एक hub होता है वो एक physical networking device होता है जो के यूस होता है multiple devices को एक network के साथ connect करने के लिए they are generally used to connect computers in a land और ये land computer, sorry, land के साथ computers को connect करने के लिए generally इस्तमाल किया जाता है, ठीक है A hub has many ports in it, इसके अंदर multiple ports होती है, ठीक है और ये 4 port वाला मिल जाता है market से, आपको 8 port वाला मिल जाता है और 12 port वाला मिल जाता है, 24 port वाला आपको 48 port वाला मार्केट से available होगा और ये मिल जाएगा, बहुत ही असान होता है इसकी what is networking hub example, इसकी जो example जो मैंने set कि है बहुत ही असान है, अगर आप इसको समझेंगे तो मेरे खाल बहुत ही simple है a group of a WhatsApp, जैसे WhatsApp का group होता है, उसके अंदर कोई बंदा एक message करता है, तो सब को चला जाता है वो भी इसी तरह काम करता है, एक broadcast के तोर पर ठीक है, इसकी दूसरी example है, an electric extension lead जैसे आप किसी एक extension lead को power देते हैं, तो एक slot के अंदर ही सिर्फ lighter नहीं रहती, 220 आपके सिर्फ एक slot के अंदर ही नहीं रहती बलके दूसरी दो यहां पर जो गर नज़र आ रही है, आपको इनको भी वो 220 ही देगा, इसे ज़र अगर जितनी बड़ी आपकी extension होगी, यह तीन पोट्स नज़र आ रही है, आपको अगर चार, पांच, आट्स, जितनी भी पोट्स है, वो सारों को 220 ही देगा, तो इसका भ जी दाम अगर इसके बारे में ड्वाइज के बारे में पढ़ लें, वट आप देड़ देवांटिज ऑब, वट अब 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 बॉटकास देगा, जैसे मैंने आपको बताया है, आपके मैसिज को आपके डेटा को ब्रोटकास करता है, ठीक है, इस लेस एक्सपैंसिव बहुत ही असान है, आपने जैसे इसे पावर लगानी, 5 वोल्ड, 12 वोल्ड, 9 वोल्ड, ये तीन तरह के वोल्ड में काम करता है, और 220 वाले भी इसके अंदर आपको मिल जाएंगे, सुच, सुरी, हबस मिल जाते हैं, वो बड़े हबस होते हैं, और 40 वाले, 40 वाले, 40 वाले, मतलब उसने एक connectivity बनानी होती है, हब तू हब वो आपकी घर तक आ जाता है, स्ट्रीट में चलने वाले जो डबे बॉक्स लगे होते हैं, आपके गली मोले में, वो एरे कवरीज करने के लिए, यही हबसी इस्तरमाल करते हैं, ठीक है, तो गाइस यहाँ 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 पर हम एक computer इंग में बंद हो जाए, तो क्या हमारा पूरा का पूरा सुच बंद होगा और यह बाकी के जो पांच computer से वो चलेंगे, जी हाँ बिल्कुल चलेंगे, क्योंकि एक system अगर अपनी वज़ा से बंद है, तो वो अपनी वज़ा से बंद है, बाकी के जो पांच वो चलते जाती है, जैसे यहां पर आपको छे पोर्ट नजर आ रही, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे पोर्ट है, इन में से कोई एक पोर्ट उड़ जाती है, और एक आपका PC बंद हो जाता है, एक PC को data नहीं जा रहा, तो क्या बाकी के पांच या दो उड़ जाती है, तो बा पांच पड़ गया, बारश की वज़ा से खराब है, या कोई जंग लग गया है, वटवर कुछ भी हुआ है, तो बाकी के 400 जो आपके चलते रहेंगे सिस्टम्स, इसका मतलब यह जितना भी चलेगा, जितना इसका उपर चलता रहेगा, वो चलता रहेगा, जितना वो एक ड देमज होगी, दूसरी डेमज होगी है, तो यह इसका बहुत यहां सा मतलब यही था, ठीक है, और यहां पर लास्ली हम पढ़ लेते हैं, डिसडवांटेज के बारे में, वाट आर दीडिसडवांटेज आफ अफ़ हब, इफ थे हब इस फेल, तैन इंटार नेट्रक विल ब दो जाएंगे, ठीक है, पावर ओफ नहीं होगे, सिस्टम चलते रहेंगे, सिरफ डेटा नहीं होगे, उनको ब्रॉटकस करेगा, हब, वी कांट सेंड प्राइविट अन पर्सनल डेटा थू हब, मतलब जैसे मैंने आपको पहले पता थे, कि ग्रूप के अंदर आप मैसिज करते हो, तो वो मैसिज या आपके इमेज, या आपका वीडियो कोई भी चीज़ वाटावर वो आपकी पर्सनल नहीं होती, ना आप से प्राइविट रख सकते हैं, वो सब के पास जाती है, तो इसकी बहुत ही साधा से एक्जामपल के हब जो होता है, वो पर्सनल डेटा को नहीं अफूड करता, मतलब सब को भी देता है, और हब देजनेट प्रोवाइड एनी स्क्यूरिटी, और आपको इसके बारे में समय लगी, अगर वो आपका डेटा स्क्यूर नहीं करता, आपके डेटा प्राइविट या पर्सनल नहीं रखता, तो इट मींस कि वो स्क्यू अगर आप डेटा रिसीव कर रहे हैं, तो आप इसको उपर सेंड नहीं करते हैं, सिंपल इस डैट यह डबल मोड के उपर काम नहीं करता, ठीक है, तो आपके बारे में बड़ा, इसके डिसद्वांटिज पढ़ लिए, आपने इसको ब्रीफली देख लिया, और इसके बार प्रदीज गा, तैंक्यू सो मज मिलते हैं, किसी नेक्स रूडिक साथ अपने खेल रहे हैं, अपने खेल रहे हैं, अपने खेल आपएचान.